हेलो स्टूडेंट्स, नमस्कार। My name is Mahesh Singh Shekhawat, welcomes you in R C I Defence Academy and I have an experience of nine year in Defence Academy. Okay, हम स्टार्ट करते हैं हमारा एक टॉपिक Trigonometry. देखो दोस्तों, यदि हम लोग बात करें एन डी ए की, नेवी की और एयरफोर्स की, ये एक ऐसा टॉपिक है जिसके क्वेश्चंस मतलब इतने ज़्यादा एन डी ए में तो तकरीबन ये पचास से पचपन नंबर का टॉपिक है। नेवी और एयरफोर्स में भी इनके क्वेश्चंस लगभग लगभग ये मान लो कि ऐसे ये ऐसा टॉपिक है कि जिसके क्वेश्चन छूटते नहीं है। कई टॉपिक्स मिस भी होते हैं कि उनके क्वेश्चन कभी आते हैं कभी नहीं आते, बट ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और हम लोग इसको स्टार्ट करते हैं। देखिए, Trigonometry हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में लेके चलते हैं। Trigonometry त्रिकोणमिति, देखिए नाम से ये पूरी तरीके से क्लियर है कि Trigonometry त्रिकोणमिति यानी तीन कोणों की माप, यानी कह सकते हैं हम लोग it's a science of measuring triangle, यानी कि जो ट्रायंगल जो होता है एक उसके एलिमेंट्स का मेजरमेंट, उनसे रिलेटेड स्टडी, ये सारी हम लोग इसके अंदर करते हैं। सबसे पहले कि ये Trigonometry शब्द है क्या, आपने बुक्स में भी देखा होगा, कुछ अच्छी बुक्स में जो इंग्लिश मीडियम की जो बुक्स आती है उनमें दिया भी हुआ है कि Trigonometry जो है it's a combination of two words. ये दो वर्ड्स का कॉम्बिनेशन है। पहला है trigonon and second one is metron. ठीक है, ट्रिगोनॉन मींस ये जो देखो दोनों ग्रीक वर्ड्स हैं, यदि हम लोग हिंदी में भी कहेंगे तो इनको यही होंगे ट्रिगोनॉन और मेट्रॉन, ये ग्रीक वर्ड है और ट्रिगोनॉन का मतलब है ट्रायंगल। ठीक है, और ट्रायंगल को हिंदी में हम लोग कहते हैं त्रिभुज, मेट्रॉन को कहते हैं मेजरमेंट। ठीक है, हिंदी में इसे कहेंगे माप। ठीक है, हम लोग देखिए और Trigonometry को यदि हमें समझना है तो हम लोग ऐसे भी कह सकते हैं it's a science of measuring triangle, it's a science of measuring triangle, it's a science of measuring triangle. इसका मतलब ये हो गया कि ये एक इस प्रकार का विज्ञान है जो ट्रायंगल है, त्रिकोणमिति एक ऐसा साइंस है जो त्रिभुज के सभी जो एलिमेंट्स होते हैं उनको मापने, उनसे संबंधित स्टडी हम लोग सारी करते हैं। सबसे पहले हम लोग त्रिकोणमिति से रिलेटेड एक पहला टॉपिक लेते हैं, एंगल एंड their measurement. दोस्तों इसका पहला बेसिक टॉपिक लेते हैं एंगल एंड their measurement, कोण एवं उनका मापन। देखिए एक्चुअली क्या है कि देखो इन सब में जितने भी डिफेंस के एग्जाम में इनमें आता तो इलेवन ट्वेल्थ का ही है, सिलेबस पूरा इलेवन ट्वेल्थ का है, लेकिन जहां पर हमारी बुक्स में हम लोग स्टडी करते हैं board एग्जाम्स के लिए, ये मान लीजिए कि तकरीबन तकरीबन ऐसी चीज़ें एग्जाम में पूछी जाती हैं जो बुक्स में बहुत ज़्यादा हाईलाइटेड नहीं होती। जैसे मैं आपको एक टॉपिक शुरू करूंगा और आप खुद पता लगा लोगे कि ये चीज़ हमने board में नहीं पढ़ी, ठीक है, जबकि ये board का ही टॉपिक है। अब स्टार्ट करते हैं एंगल एंड their measurement. देखिए इसमें तीन सिस्टम्स होते हैं एंगल एंड their measurement में, तीन सिस्टम पद्धतियां प्रचलित हैं, हिंदी में इसको पद्धतियां बोलते हैं। There are three systems of angle and their measurement. सबसे पहली पद्धति है, देखो सबसे पहले ब्रिटिश के लोग एंगल को मेजर करते थे क्योंकि उनकी उनकी जो टेक्नोलॉजी बहुत ज़्यादा एडवांस थी, तो वो लोग ब्रिटिश सिस्टम, इसको लोग कहते थे सेक्साजेसिमल सिस्टम। सबसे पहले उन लोगों ने इस इसको एंगल मेजरमेंट काम किया तो उन्होंने इसको नाम दिया सेक्साजेसिमल सिस्टम। सेक्साजेसिमल सिस्टम को यदि हिंदी में कहेंगे हम लोग तो इसको कहेंगे साष्टिक पद्धति, साष्टिक पद्धति। ओके, देखिए सेक्साजेसिमल सिस्टम के बारे में यदि मैं आपको बताऊं, इसमें एक राइट एंगल को हमने क्या किया, सिक्सटी इक्वल पार्ट्स में डिवाइड किया, ठीक है, यानी कह सकते हैं हम लोग one right angle is divided into sorry ninety equal parts, one right angle is divided into ninety equal parts. तो एक राइट एंगल कितने डिग्री का होगा, नब्बे डिग्री का। एक डिग्री अगेन एक डिग्री में हो गए साठ मिनट और एक मिनट में हो गया कितना, साठ सेकेंड। ये जो सिस्टम है सेक्साजेसिमल सिस्टम, इसको ब्रिटिश सिस्टम भी बोलते हैं, इसको इंग्लिश सिस्टम भी बोलते हैं। लेकिन जो फ्रेंच लोग थे वो लोग अलग सिस्टम यूज करते थे एंगल मेजरमेंट का, और उन्होंने क्या यूज किया, उन्होंने यूज किया सेंटेसिमल सिस्टम। उन्होंने यूज किया सेंटेसिमल सिस्टम, और हम लोग इसको फ्रेंच सिस्टम भी बोलते हैं, ठीक है। इसको हिंदी में कहते हैं सतिक पद्धति, सतिक पद्धति, सेंटेसिमल सिस्टम। और चौथा जो है मेजरमेंट वो होता है सर्कुलर सिस्टम। सर्कुलर सिस्टम इसे हिंदी में यदि आप कहेंगे इसे कहते हैं वृत्तीय पद्धति। देखो दोस्तों, सबसे पहले हम लोग इसमें जो यूनिट जो है इकाई, इसकी जो इकाई होती है वो होती है डिग्री। आपने पढ़ा होगा कि जैसे इस तरीके से किसी पे भी एक छोटा सा एक पॉइंट होता है ऊपर सर्कुलर सा, ये होती है वन डिग्री। सतिक पद्धति, सतिक पद्धति होती है दोस्तों, इसकी जो यूनिट होती है वो होती है ग्रेड। ग्रेड जैसे हम लोग लिख देंगे ऐसे जैसे वन ग्रेड। और सर्कुलर सिस्टम में इसकी जो यूनिट होती है वो होती है रेडियन।
आप इसको ऐसे भी आपने पढ़ा होगा कि ऐसे लिख देते हैं रेडियन, वन रेडियन। तो इस तरीके से ये तीन सिस्टम होते हैं। देखिए इसमें एक राइट एंगल जो है वो डिवाइडेड होता है हंड्रेड इक्वल पार्ट में। एक राइट एंगल में होते हैं हंड्रेड ग्रेड, एक ग्रेड में हंड्रेड सेकेंड, हंड्रेड मिनट और वन मिनट में होते हैं हंड्रेड सेकेंड। ठीक है, सर्कुलर सिस्टम में एंगल का एक इस तरीके का एक रिलेशन निकल के आया कि angle is equal to arc upon radius. Angle, ये रिलेशन बहुत इंपॉर्टेंट रिलेशन है दोस्तों। अब हम लोग इनके बीच में कन्वर्जन पढ़ते हैं कि what is the relation between three systems, यानी तीनों पद्धतियों के बीच में क्या संबंध है, हम इसे डिस्कस करते हैं। सबसे पहले आपने देखा sexagesimal system, centesimal system and circular system. Now I study about the relation between the three systems. Okay, देखिए relation between relation between degree, grade and radian. ठीक है, मैं शॉर्ट में लिख रहा हूं, डिग्री, ग्रेड एंड रेडियन, यानी कि डिग्री, ग्रेड और रेडियन में पारस्परिक संबंध, संबंध लिख लीजिए। डिग्री, ग्रेड एंड रेडियन में रिलेशन क्या है। देखिए सबसे पहले आपने पढ़ा होगा इलेवेंथ क्लास में, इनके बीच में एक डायरेक्ट मैं रिलेशन लिख रहा हूं, डी बाई नाइनटी तो G by hundred is equal to two R upon pi. ये रिलेशन है इनके बीच में। देखिए इस रिलेशन के माध्यम से, by the taking this relation we can introduce the relation between two systems. Okay, first of all d by ninety is equal to g by hundred. यदि आप इन्हें क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा hundred d is equal to ninety g, d is equal to ninety by hundred g and g is equal to hundred by ninety d. Okay, देखिए मैंने इस रिलेशन को इसके साथ म्यूचुअली सोल्व किया है। यदि हम लोग इसको और इसको सोल्व कर सकते हैं, ठीक है। अब मैं एक लेता हूं कि लास्ट सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट रिलेशन जो है वो है very important relation, that is the relation between degree and radian. Radian और डिग्री में क्या संबंध है, d by ninety equal to two R upon pi. ये रिलेशन सबसे इंपॉर्टेंट है और इसे हमें ध्यान भी रखना है। लिखेंगे d pi is equal to one eighty R, d is equal to one eighty upon pi r, and r is equal to r जो है क्या हो जाएगा d pi by one eighty. देखिए mathematics में ऐसी कोई बहुत बड़ी रॉकेट साइंस नहीं है। आपको क्या करना है कि बेसिक बेसिक कॉन्सेप्ट समझने हैं और बेसिक कॉन्सेप्ट समझ के आपस में इंटर रिलेशन क्रिएट करना है। जैसे आप लोगों ने बहुत board की बुक्स में या फिर कभी कंपटीशन की बुक्स पढ़ी हो तो आपने पढ़ा होगा कि नब्बे डिग्री को रेडियन में कन्वर्ट करना है, ठीक है। मान लो नब्बे degree is equal to x radian, convert कैसे करेंगे? देखो डिग्री से रेडियन में जाना है तो हमें r is equal to ये रिलेशन लेना है कि r is equal to d pi by one eighty. आप d की जगह रखिए नब्बे degree pi by one eighty और आपने देखा होगा ये हो जाएगा पाई बाई टू और ये सिंबल रेडियन का। इसको रिवर्स करिए कि पाई बाई टू को कन्वर्ट करना है हमें डिग्री में। पाई बाई टू को यदि डिग्री में कन्वर्ट करेंगे तो क्या आएगा, पाई बाई टू को डिग्री में कन्वर्ट करेंगे तो आप रिलेशन लेंगे ये d is equal to one eighty pi r। तो आप इस रिलेशन में r की जगह रख दीजिए d is equal to one eighty upon pi into pi by two, ठीक है। यहाँ पर आप कट कीजिए इसको, यह आ जाएगा नाइन्टी डिग्री, ठीक है। दोस्तों देखिए इनमें सबसे ज्यादा जरूरी क्या होता है कि स्कूलों में जो बोर्ड्स की बुक है या बोर्ड्स के एग्जाम, उनमें कभी ऐसे क्वेश्चन नहीं आते कि सपोज that आप लोगों को ये कहेगा, बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन आते हैं जिनमें कहेगा कि एक ट्रायंगल है जिसके जो एंगल्स हैं वो एपी में है, अर्थमेटिक प्रोग्रेशन यानी समांतर श्रेणी में है, सबसे बड़ा एंगल है वो डिग्री में है, सबसे छोटा एंगल ग्रेड में है और सबसे बड़ा एंगल छोटे एंगल से दुगना है। तो देखिए जब तक आप इन तीन सिस्टम्स के बारे में नहीं जानेंगे, यानी जब तक आपको इनके बीच का इंटर रिलेशन नहीं पता होगा, यानी ये सिस्टम्स आपने नहीं पढ़े होंगे, आप ऐसे क्वेश्चन को नहीं कर सकते। ओके, पहली बात। दूसरी बात, जो नेवी एयरफोर्स के एग्जाम होते हैं बेसिकली उनमें तो इतना तक पूछ लिया जाता है कि एक डिग्री में कितने मिनट होते हैं, ठीक है। देखिए बहुत कम सुना हुआ होता है कि डिग्री में मिनट, ये बहुत अटपटी सी बात हो गई क्योंकि बुक्स में इतना हाईलाइटेड नहीं होता, तो इसलिए आपको ये रिलेशन ध्यान रखने हैं, ठीक है। इस पे बहुत सारे क्वेश्चन होते हैं। देखिए कई बार हमसे ये पूछा जाता है कि साइन वन, देखिए साइन वन बड़ा है या कोस वन बड़ा है, ये जो रिलेशंस होते हैं ये रिलेशन ऐसे होते हैं साइन वन और कोस वन। देखिए जब तक डिग्री का सिंबल नहीं लगा हुआ कहीं पे तो आप उसे डिग्री नहीं मानेंगे, तो वो रेडियन में हो जाएगा। फिर हमें क्या करता है, क्या होता है कि साइन एक्स और कोस एक्स से ग्राफ का हल्का फुल्का नॉलेज होना चाहिए, और फिर साइन वन कोस वन के इंक्रीजिंग फंक्शन कौन सा है, इस दौरान डिक्रीजिंग कौन सा है, और उससे हम लोग इसको एस्टिमेट करते हैं। अब मैं आपको एक Trigonometry की बहुत बेहतरीन चीज बताता हूँ। आपने पढ़ा होगा, आप खुद सोचिए कि एक तो होता है ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज और एक होता है ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशन, फर्क क्या होता है आप खुद सोचिए।
इसको यदि हिंदी में कहेंगे तो इसको कहेंगे त्रिकोणमितीय समीकरण, और एक होता है ट्रिग्नोमेट्रिक।
रिसेप्शन
देखिए होता क्या है ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशन और ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी। देखिए आप निन्यानवे परसेंट मैं आपसे दावा करता हूं कि आप खुद सोच लीजिए, पता हो तो नहीं, किताबों में भी नहीं लिखा हुआ है कहीं पे कि आइडेंटिटी क्या होती है, इक्वेशन क्या होती है। मैं आपको बताता हूं। देखिए आप खुद सोचिए कि sine square theta plus cos square theta हमने बचपन से पढ़ना शुरू कर दिया कि वन होता है। आप बताइए ट्रिग्नोमेट्रिक ये इक्वेशन है या आइडेंटिटी? ठीक है, आप देखिए ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशंस जो होती हैं ये वो होती हैं जिनका क्या होता है सॉल्यूशन। यानी आप जैसे मान लो मैंने लिखा यहाँ पे sine theta is equal to zero, ठीक है। अब आप थीटा की वैल्यू क्या रखेंगे, थीटा की वैल्यू आप क्या रखेंगे, आप साइन थीटा की वैल्यू जीरो रखेंगे, ठीक है। यानी यहाँ पे आप नाइंटी नहीं रख सकते, यानी थीटा की वैल्यू आप जीरो डिग्री रख दीजिए, लेकिन आप यहाँ पे नाइंटी नहीं रख सकते, यहाँ पे थर्टी नहीं रख सकते। क्यों? यदि आपने थर्टी रखा तो साइन थर्टी तो कितना हो जाएगा वन बाई टू। तो यानी कुल मिला के यानी ऐसी ये जो होती हैं ये सारी जो होती हैं ये यानी थीटा के कुछ पर्टिकुलर वैल्यूज के लिए ट्रू होती हैं, ये समीकरण होती हैं, और थीटा की किसी भी रियल वैल्यू के लिए ट्रू हो, ये क्या होती है, ये हमारी होती है आइडेंटिटी। जैसे मान लो मैंने यहाँ पे लिखा sine square one degree plus cos square one degree, हमेशा वन। मैंने लिखा sine square thirty degree plus cos square thirty degree one. तो कुल मिला के आप देखिए ये डिफरेंस हो गया साइन आइडेंटिटी और इक्वेशन का। यानी आइडेंटिटी और इक्वेशन में क्या हो गया कि त्रिकोणमितीय समीकरण कुछ ही वैल्यू जो पर्टिकुलर वैल्यूज होती है उन्हीं के लिए सिद्ध होती हैं, जबकि त्रिकोणमितीय समीकरण ये थीटा की किसी भी वास्तविक मान के लिए सिद्ध होती हैं। यानी कि trigonometric equations are true for some particular values and trigonometric identity is true for every real value of theta. Okay, अब देखिए बहुत छोटे छोटे रिलेशन होते हैं। जैसे एग्जाम में क्या करते हैं, एग्जाम में ये करते हैं कि बहुत छोटे छोटे रिलेशन से ऐसी ऐसी चीज निकाल के लाते हैं। मैं आपको आठ दस क्वेश्चंस कराता हूं। देखिए सबसे पहला क्वेश्चन मैं आपको लेता हूं। वैसे Trigonometry बहुत बड़ा टॉपिक है, मैं इसका ब्रीफ इंट्रोडक्शन आपको सिर्फ दे रहा हूं। देखिए मैं एक छोटा सा क्वेश्चन आपको एन डी ए का कराता हूं पिछली बार का। यानी कि एक क्वेश्चन था कि cos one degree, cos two degree, cos three degree up to Cos one seventy nine degree, इसकी वैल्यू क्या होगी? जैसे ऑप्शन दे दिया उन्होंने कि वन होगी, टू होगी, जीरो होगी या नन ऑफ the, यानी कोई नहीं। देखिए ऐसे क्वेश्चंस उन स्टूडेंट्स के लिए होते हैं जो बहुत अच्छे से और बहुत जल्दी कॉन्सेप्ट को पिक करते हैं। देखिए आप ये देखिए cos one, cos two, cos three ये चलता जाएगा, इसके बीच में एक वैल्यू आएगी कोस नाइन्टी, और आपको पता है कि कोस नाइन्टी की वैल्यू होती है जीरो। और जब इक्वेशन में जब इक्वेशन में कोई भी इक्वेशन जब मल्टीपल में दी गई हो, मल्टीपल में जब इक्वेशन होगी और किसी भी एक टर्म्स को जीरो कर दिया जाए तो उसकी वैल्यू भी क्या होगी, जीरो। ठीक है, आपको एक बेसिक क्वेश्चन और कराता हूं जो लगभग लगभग एग्जाम में नेवी एयरफोर्स में तो विशेषकर पूछा जाता है, tan one degree, tan two degree, ठीक है, नवासी तक रुक जाता है, आगे नहीं जाता, क्योंकि टेन नाइंटी आपको पता है, टेन नाइंटी क्या हो जाएगा, sine ninety upon cos ninety, cos ninety zero, फिर इनफाइनाइट सीरीज बन जाएगी। तो देखिए इसमें क्या होता है कि आपने एक बेसिक कॉन्सेप्ट पढ़ा होगा कि कि टेन थीटा यानी टेन थीटा जब कोट थीटा से मल्टीप्लाई होता है तो इसको ऐसे भी कर सकते हैं कि tan theta into one upon tan theta और ये वन हो जाता है। यानी ऐसी सीरीज में यदि थीटा इक्वल हो तो टेन थीटा और कोट थीटा का प्रोडक्ट हमेशा क्या आता है, वन आता है। देखिए आप यहाँ पे देखिए, इसको हम लोग टेन नाइंटी माइनस थीटा क्या लिख सकते हैं, इसको वन लिख सकते हैं, यानी ये इसको लिख सकते हैं हम लोग कोट वन डिग्री। यहाँ पे होगा टेन एटी एट, इसको लिख सकते हैं कोट टू डिग्री। देखिए इधर से टेन वन और इधर से टेन वन और इधर से कोट वन, इधर से टेन टू और इधर से कोट टू और इधर से टेन थ्री और इधर से कोट थ्री, ये क्या हो जाएंगे, ये सारे वन हो जाएंगे। और जब सारे वन हो जाएंगे एक ऐसा पेयर आएगा टेन फोर्टी फाइव का जो इनके साथ क्या नहीं होगा, पेयर नहीं बनाएगा, और इसकी वैल्यू भी क्या होती है, वन होती है। तो यानी इसकी होल सीरीज की वैल्यू क्या हो जाएगी, वन हो जाएगी। ओके, अब देखिए एक मोस्ट रिलेवेंट क्वेश्चन जो बहुत बार पूछा गया है, कोट वन डिग्री, इसी से संबंधित cot two, cot three up to cot eighty eight और कोट एटी नाइन। ठीक है, अगेन वही देखिए, इसे आप क्या लिख सकते हैं, टेन वन डिग्री, इसको लिख सकते हैं टेन टू डिग्री, और जब आप ऐसा करेंगे तो कोट वन और टेन वन आपस में वन, कोट टू और टेन टू आपस में वन, और एक है जिसका पेयर नहीं बनेगा वो है कोट फोर्टी फाइव, लेकिन इसकी भी वैल्यू क्या होती है, वन। तो इसलिए इस पूरे सीरीज की वैल्यू क्या हो जाएगी, वन। तो इस तरीके के बेसिक क्वेश्चंस निकल निकल के आते हैं वहां से। अब अपन कुछ और डिस्कस करते हैं इससे रिलेटेड।
देखिए कुछ बेसिक आइडेंटिटीज मैं आपको बताता हूं। जैसे आप लोगों ने पढ़ा होगा sine theta and cos theta fundamental angles हैं Trigonometry के। अब साइन थीटा को यदि आप <coughs> कोस थीटा से डिवाइड करेंगे ये आएगा टेन थीटा। आप cos theta upon sine theta करेंगे ये आएगा कोट थीटा, ठीक है। कोसेक थीटा होता है वन अपॉन साइन थीटा और सेक थीटा होता है वन अपॉन कोस थीटा, ठीक है। देखिए ये एक छोटी छोटी आइडेंटिटीज है, इनसे बहुत सारे क्वेश्चन बन सकते हैं एग्जाम में। आप जो बोर्ड्स की बुक है उनमें सीमित दायरा होता है, लेकिन आपको एग्जाम में कैसे क्वेश्चन पूछेंगे आप देखेंगे। इसी के नीचे हम लोग कुछ आइडेंटिटी लेते हैं कि sine square theta plus cos square theta बराबर one, okay, one plus tan square theta equal to sec square theta. अब देखो one plus tan square theta ये हमने पढ़ा है एग्जाम में, बोर्ड्स की बुक्स में भी पढ़ा है, लेकिन एग्जामिनर देखो इसको किस तरह घुमा देता है कि, <coughs> कि आपने पढ़ा कि सेक स्क्वायर थीटा, इस टेन स्क्वायर थीटा को इधर ले जाओ बराबर वन, ठीक है। आपने ये रट रखा है, आपने याद कर रखा है, बहुत अच्छी बात। लेकिन अब देखो यहाँ पे एक फीलिंग आ रही होगी, यदि आपने पढ़ी है इसको, a square minus b square क्या होता है, ए प्लस बी और a minus b, a plus b और ए माइनस बी, यानी कुल मिला के मैं इसको ऐसे भी लिख सकता हूं कि sec square theta sorry sec theta plus tan theta और minus tan theta equal to one. Okay, मैं इसे ऐसे भी लिख सकता हूं कि sec theta plus tan theta equal to one upon, ठीक है। अब इनमें रिलेशन में देखो आप कुछ भी दे सकता है, जैसे यहाँ पे उसने p दे दिया सपोज, हमें से sec theta की वैल्यू भी वो पूछ सकता है, tan theta की वैल्यू पूछ सकता है, कि डिफरेंट डिफरेंट क्वेश्चंस बन जाते हैं। इसकी थर्ड आइडेंटिटी हम लोग लेते हैं कि one plus cot square theta cosec square theta, और इसी को यदि हम लोग दोबारा से यहाँ लिखें cosec square theta minus cot square theta one, और इसको दोबारा से बिल्कुल उसकी तरह डेराइव करें कि a square minus b square की जगह तो cosec theta plus cot theta one ठीक है, अब देखो इसमें <coughs> इसमें आपने वो क्या करेगा, वो इस तरीके का कोई रिलेशन देके आगे P दे देगा, A दे देगा, B दे देगा, कोई भी है ना वेरिएबल दे देगा कोई भी, और उससे हम लोग A B C इस तरीके की वैल्यूज पूछी जाएंगी, तो इनको हम लोग इस तरीके से इससे निकाल लेंगे। अब जैसे हम लोग एक क्वेश्चन लेते हैं, सपोज करिए यदि हमने उससे उसने कहा कि इफ यदि यदि मान लो इसमें ये क्वेश्चन ले लेते हैं कि यदि sec theta plus tan theta is equal to p, then find value of sec theta। ठीक है, देखिए ये क्वेश्चन है कि sec theta plus tan theta p है और हमें sec theta पूछ रहा है। अब हम करेंगे क्या, देखो हम लोग ये करेंगे कि we know that, हम जानते हैं, और हम जानते क्या है, हम लोग जानते हैं क्या, ये रिलेशन जानते हैं sec square theta minus tan square theta one, sec square theta minus tan square theta बराबर वन, ये हम जानते हैं। और हम ये भी जानते हैं कि इसी से निकलता है <coughs> sec theta plus tan theta sec theta minus tan theta equal to one. अब हम क्या करेंगे, sec theta plus tan theta sec theta minus tan theta जो है, अब हमें देखो वैल्यू दी है sec theta plus tan theta की, यानी ये वैल्यू हमें दी है, तो हम क्या करेंगे, देखो इसको लिख सकते हैं कि sec theta minus tan theta equal to one upon p। ये हमारी फर्स्ट, देखिए पहला ये हो गया हमारा और दूसरी हमारी हो गई ये। हम इन दोनों को एज एन इक्वेशन सोल्व करते हैं। देखिए अब आप बिल्कुल आराम से रख लीजिए, sec theta plus tan theta p है, sec theta minus tan theta क्या है, वन अपॉन पी है। ठीक है, आप इन्हें जब सोल्व करेंगे तो ये देखिए दोनों कैंसिल हो गए और ये हो जाएगा टू सेक थीटा, आप ऐड करिए तो ये हो जाएगा p plus one upon p, तो आप इसको लिख सकते हैं कि p square plus one upon p, और सेक थीटा जो है आपका आ गया p square plus one upon two p। ठीक है, अब p की वैल्यू जो आपके सामने जो भी रखेगा, यानी कह सकते हैं कि आप स्टैंडर्ड रिजल्ट भी बन गया। इसी तरह कोसेक में भी आपसे पूछा जा सकता है, इसमें आपसे tan theta भी पूछा जा सकता है। देखिए इसमें मैंने सेक पूछा है, आप इसको कोस थीटा भी बना सकते हैं, साइन थीटा भी बना सकते हैं, <coughs> छह के छह एंगल आपसे पूछे जा सकते हैं। ओके, देखिए एक छोटी सी आइडेंटिटी हमने डिस्कस की थी, एक छोटी सी आइडेंटिटी डिस्कस की थी, आप देखिए उसका क्वेश्चन कैसे बनेगा। आप सबसे पहले हम लोगों ने एक स्टार्ट किया था sine square theta plus cos square theta is equal to one. ये कितनी बेहतरीन आइडेंटिटी है दोस्तों कि इसके बेस पे पचास क्वेश्चन आप ऐसे बना सकते हैं जो आपने कभी देखे नहीं है। देखिए मैं आपको एक क्वेश्चन देता हूं, आप सोचिएगा कि sine square theta plus cos square theta one, ये सबको पता है, इसमें कौन सी नई बात है, नई बात है वो क्या है। मैं एक क्वेश्चन लेते हैं हम लोग, sine square one degree plus sine square two degree three degree eighty eight degree, ठीक है। अब इसकी वैल्यू निकालनी है। ओके, मैं आपसे ऑप्शन देता हूं आपको twenty two and half, forty four and half, twenty three and half और एक है नन ऑफ these. आप इसको सोल्व करिए, सोचिए कि इस क्वेश्चन को करेंगे कैसे। देखो इसका सॉल्यूशन करने से पहले सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि इसी ये जो ऊपर जो आइडेंटिटी दी हुई है इतनी आसान सी, इस आइडेंटिटी पे बैठे बैठे हम लोग कितने भी क्वेश्चन एग्जामिनर बना सकता है। देखिए सबसे पहले क्या करेंगे, आप मुझे एक बात बताइए कि साइन स्क्वायर वन डिग्री लिखा हुआ है, इधर sine square eighty nine degree. यदि मैं इसकी मेथड से बात करूं तो इसको मैं कोस स्क्वायर वन डिग्री लिख सकता हूं, ये बहुत आपने नाइन टेंथ क्लास में पढ़ा होगा, ठीक है। साइन स्क्वायर यानी sine ninety minus theta cos theta, sine square one degree और ये हो जाएगा कोस स्क्वायर वन डिग्री। आप देखिए बीच में प्लस का साइन है तो क्या साइन स्क्वायर वन डिग्री और कोस स्क्वायर वन डिग्री क्या हो गया, वन हो गया। आप देखिए साइन स्क्वायर टू डिग्री, इसको अगेन हम लोग लिख सकते हैं cos square two degree, again ये क्या हो गया sine square two degree cos square two degree, one हो गया। यदि मैं यहाँ पे ले लेता हूँ, देखिए एक और लिख लेते हैं कि sine square eighty seven degree, इसको मैं लिख सकता हूँ कोस स्क्वायर थ्री डिग्री, तो ये हो जाएगा sine square three degree cos square three degree, ये वन हो गया। कब तक करते रहेंगे, ठीक है। लेकिन ये है कि ये पक्का है कि आप यदि इसको एक पेज में भी करेंगे क्वेश्चन का आंसर बिल्कुल सही आएगा। लेकिन मैं आपको इसकी एक शॉर्ट ट्रिक बताता हूँ। ट्रिक क्या है, ट्रिक ये है, देखिए आप सबसे पहले लास्ट वाला जो टर्म है आप बिल्कुल करके देखिएगा इसको, लगभग एक पेज का क्वेश्चन है। आपको करना क्या है कि अब आप देखो sine square one eighty nine ये नाइनटी हो रहा है, एटी एट और टू नाइनटी हो रहा है, थ्री और एटी सेवन ये नाइनटी हो रहा है। लेकिन आप ये भी ध्यान रखिएगा कि साइन स्क्वायर फोर्टी फाइव एक ऐसी बीच में एक टर्म आएगा जिसके साथ को, कोई इस तरह का रिलेशन आपको आगे मिलेगा नहीं। तो करना क्या है, साइन स्क्वायर फोर्टी फाइव का कोई पेयर नहीं बनेगा और इसकी वैल्यू होती है वन बाई रूट टू का होल स्क्वायर यानी कि वन बाई टू, ये आपको एक्स्ट्रा एडिशनल ऐड करनी पड़ेगी। ओके, ट्रिक क्या है देखिए, लास्ट जो टर्म है उसमें से फर्स्ट टर्म आप घटा दीजिए, ठीक है। वैसे तो चाहे तो आप इसे एक पेज में सोल्व करिए और चाहे तो आप मैथमेटिकली यदि आप देखो एक ही क्वेश्चन को जब आप चार पांच बार करते हैं तो छोटा तरीका आप भी ढूंढ सकते हैं। यानी ट्रिक एक्चुअली होता कुछ भी नहीं है, लेकिन ट्रिक होती है कि यदि आपने किसी चीज को बहुत बार कर लिया है तो आपको छोटा रास्ता पता लग जाता है कि how to solve it. Okay, last minus first, मैंने टू से नीचे डिवाइड किया है, टू से क्यों किया है देखिए, दो एंगल है साइन स्क्वायर वन और ये, यानी जितनी भी वैल्यूज आएंगी वो जस्ट हाफ आएंगी, टू इंटू डिफरेंस। अब डिफरेंस क्या है, डिफरेंस का मतलब क्या है, डिफरेंस का मतलब है कि देखिए यहाँ पे वन है, यहाँ पे टू है, यहाँ पे थ्री है। कल ना यहाँ पे ये भी हो सकता है कि आप फाइव हो या टेन हो या फिफ्टीन हो, तो वो डिफरेंस आपको यहाँ लेना है। तो आप इसको सोल्व करेंगे और प्लस वन बाई टू आप ऐड करेंगे। ये वन बाई टू क्यों ऐड किया है, ये साइन स्क्वायर फोर्टी फाइव, ये स्पेशल सीरीज है जो नेवी एयरफोर्स में, ये मान लो आप हंड्रेड परसेंट ये क्वेश्चन आएगा ही आएगा, ऐसा क्वेश्चन लगभग हमेशा देते हैं वो लोग। तो लास्ट माइनस फर्स्ट, लास्ट है एटी नाइन और फर्स्ट क्या है वन, टू इंटू डिफरेंस क्या है दोस्तों एक दो तीन, यानी वन का डिफरेंस है प्लस वन बाई टू, ये हो जाएगा eighty eight by two plus one by two, यानी ये हो जाएगा फोर्टी फोर एंड हाफ, यानी इसका आंसर हो गया फोर्टी फोर एंड हाफ। अब मैं आपसे एक क्वेश्चन और देता हूं ऐसा कैसा ही, आप देखिएगा, sine square one degree, sine square five ले लेते हैं यहाँ पे, five degree, ten degree, sine square fifteen degree, sine square eighty five degree, eighty five, five five का डिफरेंस चल रहा है, ये ले लीजिए आप, फाइव डिग्री, टेन, फिफ्टीन और पाँच दस पंद्रह। आप देखिए ये ऐसे क्वेश्चन को तो आप सिंपली भी सोल्व कर सकते हैं कि भाई आप कर सकते हैं कि साइन स्क्वायर फाइव डिग्री और ये हो जाएगा कितना cos square five degree, sine square ten degree, इधर फिर आ जाएगा क्या साइन स्क्वायर एटी डिग्री। तो ऐसे छोटे क्वेश्चन को आप नॉर्मली सोल्व करके देखें और आप यदि शॉर्टकट लगाना चाहते हैं तो आप शॉर्टकट से करिए, आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके की जो सीरीज होती है, देखिए इसमें यह भी हो सकता है कि sine square one degree plus sine square three degree, इस तरीके से भी एक सीरीज बन सकती है। तो ये जो यहाँ के बीच में जो ये डिफरेंसेज आएंगे, यानी यहाँ पे लास्ट हो जाएगा एटी फाइव, फर्स्ट हो जाएगा five, two into difference, difference यहाँ पे देखिए पांच का है तो यहाँ पांच लिखेंगे, यहाँ पे दो का है तो यहाँ दो लिखेंगे, और इस तरीके से इस सीरीज को आप सोल्व करेंगे।
ठीक है, अब देखिए कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं, जैसे मान लो कि मैं आपको एक छोटा सा क्वेश्चन दूं कि साइन थीटा, कोस थीटा और टेन थीटा से रिलेटेड कोई भी एक छोटा सा क्वेश्चन लेते हैं जिसमें थीटा की वैल्यू निकालनी है अपने को। ठीक है, एक क्वेश्चन लेते हैं, find value of theta, theta का मान ज्ञात कीजिए if tan two theta into tan four theta equal to one. देखिए दिखने में क्वेश्चन बहुत आसान है, इसमें क्या है, स्कूल वाले बच्चों के साथ समस्या क्या आती है, वो टेन टू थीटा और टेन फोर थीटा का फॉर्मूला ढूंढने की कोशिश करते हैं, या वो ये कोशिश करते हैं कि यार टेन टू थीटा और टेन फोर थीटा को एक को नीचे ले जाओ फिर उसके बाद में मल्टीप्लाई कर करा के। देखिए ऐसे क्वेश्चन ये होगा नहीं। करना क्या है हमें, हम जानते हैं, we know that कि टेन थीटा टेन थीटा जो होता है वो होता है वन अपॉन कोट थीटा, ये पता है हम। तो देखिए इसको हम सोल्व करते हैं। देखिए कि tan two theta is equal to one upon tan four theta लिख सकते हैं, कोई समस्या? यदि कोई समस्या नहीं है तो वन अपॉन टेन थीटा जब कोट थीटा होता है तो हम लिख सकते हैं कि tan two theta is equal to cot four theta, ऐसा लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। हाँ, एक चीज और जानते हैं कि tan ninety minus theta cot theta होता है, एवरीवन नो that, क्योंकि tan ninety minus theta is equal to cot theta, ये सब जानते हैं। तो क्या या तो आप इसे कन्वर्ट कर लीजिए या इसे कन्वर्ट कर लीजिए, मैं इसको कर देता हूं, यानी टेन टू थीटा इसको हम लिख सकते हैं tan ninety minus four theta. अब देखिए समस्या क्या है, टेन यहाँ पे लिखा हुआ है और टेन यहाँ पे लिखा हुआ है, जो न्यूमेरिकल वैल्यू टू थीटा और ये जो नाइंटी माइनस फोर थीटा, ये जब तक ये न्यूमेरिकल वैल्यू इक्वल नहीं होंगी तब तक आप टेन की वैल्यू इक्वल नहीं कर सकते। Okay, by taking mathematical calculation और मैथमेटिकल रूल्स के बेस पे टू थीटा इक्वल लिख सकते हैं ये वाला, ये फोर थीटा आप इधर, इधर ले लीजिए तो two theta plus four theta is equal to ninety, यानी कि six theta is equal to ninety. Theta क्या आ गया नाइन्टी अपॉन सिक्स, कितना आ जाएगा पंद्रह डिग्री। हमसे पूछा भी यही गया था कि find the value of theta if tan two theta and tan four theta. देखिए इस क्वेश्चन में आगे बढ़ गया, वो ये भी पूछ सकता है कि टेन थ्री थीटा की वैल्यू बताइए। अच्छा, ऐसा तो हो नहीं सकता कि यहाँ पे टेन टू थीटा का फॉर्मूला लगाएंगे आप। कई लोग ऐसा करते हैं कि यहाँ पे टेन टू थीटा का फॉर्मूला लगाते हैं साइन कोस की टर्म्स में, टेन फोर थीटा का लगाते हैं, फिर टेन थ्री थीटा का भी लगाते हैं। वो फॉर्मूले होते हैं लेकिन आप उससे कर नहीं पाएंगे इस क्वेश्चन को इतनी आसानी से। यदि हमें थीटा पैंतालीस डिग्री मिल गया है और पंद्रह डिग्री मिल गया है तो आप देखिए टेन थ्री थीटा कितना हो जाएगा, टेन पैंतालीस डिग्री और ये क्या आ जाएगा वन। तो इस तरीके से बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस होते हैं मैथमेटिकली जो बहुत अच्छे कॉन्सेप्ट के बेस होते हैं। इनको हम लोग एक एक करके सब टॉपिक्स को डिस्कस करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। मेरी क्लासेज रेगुलर रहेंगी, आप क्लासेज लेते रहें, ऑफलाइन क्लासेज भी रहेंगी और एक दिसंबर से R C I defence academy Bansur में ऑनलाइन क्लासेज और ऑफलाइन दोनों शुरू रहेंगी, तो आप ऑफलाइन क्लासेज लें और अपनी सफलता सुनिश्चित करें। बहुत बहुत धन्यवाद, thank you.